इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करेंगे जो बीबीएल का आज का पहला मैच होगा पर्थ स्कॉचर्स और एडिलेड स्ट्राइकर्स के बीच, इसके बारे में। अब देखिए, कल तो आपको मालूम होगा हमने गजब लेवल की विनिंग की, वन साइडेड विनिंग की, एक भी बंदा नहीं आ रहा होगा, है ना। लेकिन अब हम बात करेंगे, क्योंकि कल का दिन तो गया, जिन्होंने विन कर लिया उनको कॉन्ग्रेचुलेशन, लेकिन अभी आप वीडियो देख रहे हो इस मैच की, और अब आपका टारगेट है कि यार कल जो गया उसको भूलो, इस मैच में हमें विन करना है, और विन करना है तो हम कैसे करें, हमारे लिए ट्रम्प कार्ड क्या होगा, और सबसे बड़ा पॉइंट क्या हमें इस मैच में इन्वेस्टमेंट करना है। क्योंकि आपको मालूम है ना कि मैं कोई भी मैच जब खेलता हूं तो आपको रीजन देता हूं कि यार हमारे पास ये ये ट्रम्प है और हम इन्वेस्टमेंट करेंगे। लेकिन जब कोई खराब मैच होता है तो मैं आपको बता देता हूं कि भाई आपकी टीम नहीं बन पाएगी, आप इन्वेस्टमेंट मत करना। देन आप लोग को इस मैच में इन्वेस्ट करने से पहले ये पूरा वीडियो देखना है कि क्या हम इन्वेस्ट करें, क्या हम ज्यादा इन्वेस्ट करें या हम कम इन्वेस्ट करें, वो सारी चीजें आपको पता लगेगी। एंड वहीं पे अगर आप पूरा वीडियो देखोगे तो जैसा कि आपको मालूम है कि मैं हर बीबीएल की वीडियो में गिव अवे करवाता हूं, तो सेम गिव अवे इस वीडियो में भी आपको मिलेगा, यानी कि पूरा वीडियो देखने पे आप नौ हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए फ्री में जीत सकते हो। आपको क्या करना है वो हम आगे देखेंगे, बस ये ध्यान रखना गिव अवे उन लोगों के लिए है जो चैनल के सब्सक्राइबर्स हैं। तो अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है जरूर कर लें। एंड दूसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, वीडियो को लाइक भी कर देना। एंड तीसरी इंपॉर्टेंट चीज ये कि जो फाइनल टीम होगी जिसके साथ आ, मैं खेलूंगा, जो टॉस के बाद आपको मिलेगी वो टेलीग्राम पे मिलेगी, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, लिंक मैंने comment बॉक्स में दिया हुआ है। दो लाख से ज्यादा मेंबर ऑलरेडी जुड़े हुए हैं, तो ज्वाइन जरूर कर लेना जो वीडियो देख रहे हैं, क्योंकि आप सबको मालूम है कि मैच पूरे के पूरे डिपेंड होते हैं टॉस के ऊपर। जिसने टॉस के बेस पे टीम रेडी की वो बंदा most of the time match को जीतेगा, और वही हमारा सीन है। यहां हम बात करते हैं सबसे पहले वेन्यू के बारे में, तो एडिलेड ओवल के अंदर ये मैच होगा। मैच किन के बीच है? स्कॉचर्स और एडिलेड स्ट्राइकर्स के बीच। एडिलेड के अंदर मैच, यानी कि सिंपल सा फंडा। हालांकि स्कॉचर्स की टीम बहुत तगड़ी टीम है, लेकिन लिटिल बिट हेल्प मिलेगी इनके होम प्लेयर्स को, यानी कि इनका होम ग्राउंड हो गया ना एडिलेड का, तो विनिंग रेशियो सिक्सटी फोर्टी का। हालांकि अभी भी मैं स्कॉचर्स को ही विनिंग दूंगा, क्योंकि स्कॉचर्स सबसे बड़ा उनका जो हथियार है ना वो इनकी बॉलिंग, मतलब किसी भी टीम को अभी तक छोड़ा नहीं है, सबको पेल के रखा है। स्कॉचर्स की बॉलिंग है। क्या चेंजेस होंगे स्कॉचर्स में वो भी हम देखेंगे। फर्स्ट हम देखते हैं यहाँ से वेदर, तो बिल्कुल क्लियर है स्काई, मतलब बारिश के कोई चांस है नहीं। बैलेंस विकेट है, 160 से लेके 170 तक का एवरेज स्कोर है। बॉलिंग फर्स्ट रीजन बहुत सिंपल है, क्योंकि चेजिंग यहाँ पे आसानी से होती है। और यार अभी कल वाला जो मैच था ना थंडर्स का, और जो हमने जीता था थंडर्स का मैच था आपकी किससे था भाई, थंडर्स और रिनेगेट्स, है ना। तो रिनेगेट्स का जो थंडर्स का मैच था उसमें मैंने आपको एक चीज बताई थी कि जो टीम पहले बॉलिंग करेगी वो मैच जीतेगी।
क्योंकि वहां पे most of the time match वही जीतती है जो बॉलिंग, क्योंकि चेंज आसानी से होता है। अब एरन फिंच की कैप्टनसी देखो, पता है कि भाई टॉस जीतने वाली टीम अगर बॉलिंग करेगी मैच जीत सकती है, लेकिन नहीं, बैटिंग कर रहा है, हार गए। और इतना बुरा हारे केवल दो विकेट गए थे, वो भी वो ले गया था, इनका नया प्लेयर खेला। तो वही है, आप थोड़ा सा ये ध्यान देना, चीजें जो मैं बता रहा हूँ ना वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है। जो बॉलिंग करेगी टीम उसके विनिंग चांसेस थोड़े ज्यादा है, क्योंकि चेजिंग यहाँ पे आसानी से होती है। पिच रिपोर्ट की मैं बात करता हूँ तो ये मान लो फास्ट बॉलर इंपॉर्टेंट होंगे, वो जो कि ऑब्वियसली हर मैच में ही होते हैं बीबीएल में। एंड उसके अलावा थोड़ा सा बैलेंस विकेट रहेगा, मतलब स्पिनर्स भी आएंगे गेम में लेकिन सेकंड इनिंग में, और फर्स्ट इनिंग में इंपॉर्टेंट रहेंगे death bowler and fast bowler. Death bowler तो देखिए वैसे भी आपको पता है इंपॉर्टेंट होती ही है। ये टीम इस, मतलब स्कॉचर्स में मोस्ट प्रोबेबली कोई चेंज होगा नहीं। तो यहाँ से हम बात करते हैं प्रोबेबल इलेवन की, तो एक्सपेक्टेड है कि आपको स्टीफन एस्किंजाई ओपन करते हुए दिखेंगे कैमरॉन बैनक्रॉफ्ट के साथ। हार्डी जो अभी सबसे तगड़ी फॉर्म में स्कॉचर्स की टीम में, क्योंकि ये एकमात्र ऐसा बंदा है ना सिंगल हैंडली गेम चेंज कर देता है, इवन अब तो बॉलिंग भी नहीं कर रहा है, तो बहुत तगड़ी फॉर्म में है, सिंपल सी बात। Josh Inglis, Ashton Turner, Nick Hobson, Ashton Agar, Andrew Tye, Lance Morris, Matthew Kelly and Jason Behrendorff, ये इस टीम की प्रोबेबल इलेवन है। यहाँ पे हो सकता है कि आपको एक चेंज देखने को मिल जाए, और वो चेंज ये कि डेविड पाइने, लेकिन वही बात है ऑलरेडी इनके पास बॉलिंग तो पहले ही टॉप लेवल की है। तो देखिए ये टीम की प्लेइंग इलेवन है, और ये टीम का बैटिंग ऑर्डर भी हो गया, और ये पावर प्ले के बॉलर है और ये डेथ के। पावर प्ले में जेसन बेहरेनडॉर्फ का फिक्स है पावर प्ले में आना, और ये डेथ ओवर्स में एंड्रयू टाई का आना फिक्स है। अब एक एक प्लेयर जो बचा हुआ है ना वो इसीलिए मैंने नहीं लिखा है क्योंकि आपको बताया लेंस मॉरिस, डेविड पाइने दोनों खेलते हैं ना, तो डेविड पाइने पावर प्ले में आता है, अकेला खेलता है जब लेंस मॉरिस, देन वो पावर प्ले में आता है। एंड कई बार मैथ्यू केली पावर प्ले में आता है। तो एक्सपेक्टेड तो देखिए कोई है नहीं ना, डेथ में इनका एक ओवर ये ये जरूर फिक्स है एंड्रयू टाई का, और ये दूसरा बेहरेनडॉर्फ का फिक्स है। अब जब डेविड पाइने खेलता है तो वो भी डेथ में आता है, मैथ्यू केली भी डेथ में आता है, एंड जेसन बेहरेनडॉर्फ खुद डेथ में आता है। तो पावर प्ले का भी एक फिक्स है, डेथ का भी एक फिक्स है। बाकी दूसरा पावर प्ले का बॉलर लेंस मॉरिस एंड दूसरा डेथ का बॉलर मैथ्यू केली। ये आप एक चीज याद रखना दिमाग के अंदर, ताकि क्योंकि स्पेशली डेथ बॉलर को तो बिल्कुल मत भूलना। यहाँ हम बात करते हैं आपकी जो स्ट्राइकर्स की टीम है। अब सबसे पहले तो ये comment करके बताओ, लेकिन आपको पता कैसे लगेगा यार, चलो मैं गिव अवे में पूछ लूंगा इसका क्वेश्चन। देखिए आपको लगता है या नहीं, मुझे ये जरूर बताना क्या ये चलेगा। भाई इतना प्यारा प्लेयर है ये, इतना गजब प्लेयर है, लेकिन लास्ट के दो मैच से बहुत बुरा फ्लॉप हुआ। अब क्योंकि इनका ये होम ग्राउंड है ट्राविस हेड का, तो उम्मीद है कि यार आज तो चले बंदा।
एटलीस्ट आज तो चले, क्योंकि आज मैं इस पर रिस्क लेने वाला हूँ। और रिस्क लेते हुए डर इसलिए लग रहा है क्योंकि स्कॉचर्स की बॉलिंग बहुत तगड़ी है। पावर प्ले में वो बेरेंड्रोफ आएगा और मॉरिस आएगा, और दोनों तगड़ी फॉर्म में और दोनों विकेट निकाल रहे हैं। अब ये भी क्योंकि बैटिंग ओपनिंग ही करेगा ना शॉट के साथ, अब दिक्कत यही है कि यार वो निकाल ना ले इनका विकेट। बाकी देखते हैं क्या होगा। बाकी ये इस मैच का सबसे बड़ा ट्रम्प कार्ड है, मैं आपको पहले ही बता दूं, क्योंकि लोग जो है ना ट्राविस हेड को नहीं लेंगे, एक बार फिर वो वही गेम एक्सपेक्ट करेंगे जो स्कॉचर्स ने लास्ट मैच में खेला। पावर प्ले में मॉरिस ले गया था विकेट, उसी तरीके से लोग एक्सपेक्ट करेंगे कि एक बार फिर से ट्राविस हेड का विकेट लेंस मॉरिस को मिलेगा। लेकिन जहां तक मेरा आइडिया और जहां तक मुझे भरोसा है, एक बार फिर मैं इस पर भरोसा दिखा रहा हूं ट्राविस हेड पे। बाकी ये प्लेयर कैसा है, अगर आप नए फैंटेसी यूजर हो तो आपके लिए बिल्कुल फ्लॉप प्लेयर होगा, लेकिन अगर आप रियल लीजेंड लोग हो तो आपको पता होगा कि क्या लाजवाब चीज है। उम्मीद करता हूं आज ये इस मैच में चले। मैथ्यू शॉर्ट का तो भाई लाजवाब तरीके से परफॉर्मेंस है, डिफॉल्ट कैप्टन है हर मैच में, हर मैच में परफॉर्मेंस। एक बार के लिए तो अब तो डर लगने लग गया इसको कैप्टनसी भी, मतलब ड्रॉप का तो सवाल ही नहीं उठता, वीसी बनाते हुए भी डर लगता है कि भाई ये कैप्टनसी में ना आ जाए। उसके बाद Alex Carey, Adam Hose, Colin de Grandhomme, Thomas Kelly, Benjamin Minati, Cameron Boyce, Wes Agar, Harry Conway and Harry Thornton. यहाँ पे एक्सपेक्टेड है कि आपको एक चेंज देखने को मिल जाए और वो है पीटर सिडल का, जो कि स्क्वाड में आए हैं। देन हो सकता है कि खेल भी ले, एंड अगर वो खेलेंगे देन सीधा क्लियर कट है कि बेंजामिन मिनाटी आउट हो जाएगा टीम से, एंड इनके आउट होते पीटर सिडल आ जाएगा। तो ये एक्सपेक्टेड चीज है। बाकी यहाँ से अगर मैं बात कर, चलो एक बार पावर प्ले और डेथ और देख लो, फिर दोनों टीमों से मैं पावर चार चार ओवर्स की बात करूंगा। वेस अगर मैथ्यू शॉर्ट एक्सपेक्टेड है पावर प्ले के अंदर, डेथ में हैरी कॉनवे फिक्स है, मैंने दूसरा इसलिए नहीं लिखा है क्योंकि देखिए एक तो वेस अगर है, एक थॉर्टन है, वेस अगर तो यार शायद खेलेगा भी नहीं, नहीं खेलेगा वेस अगर पावर प्ले, तो वही है यार। डेथ में क्या है, अब सीडल खेलेगा, सीडल की बात करता हूँ मैं, सीडल शायद खेलेगा भी नहीं, तो डेथ में इसका तो फिक्स है हैरी कॉनवे का, एक और तो लाएगा ये। अब इनके डेथ के बॉलर एक तो ये रह गया आपका सिडल जो खेला तो आएगा, श्योर आएगा, और दूसरा आपका रह गया आपका ये थोर्टन, थोर्टन भी डेथ में ही आता है एक दो ओवर लेके, और तीसरा वेस अगर, मतलब इनके पास पांच बॉलर है डेथ के लिए। अब कोई भी आ सकता है, कोई दो लाइक कॉनवे भी आ जाए और दो ये सिडल खेले तो वो, और एक थोर्टन या वेस अगर, कोई भी आ सकता है, कोई बंदा नहीं बोल सकता कि कौन डेथ में आएगा। अच्छा अब एक चीज ये देख लो, चार चार ओवर करने वाले बॉलर्स के बारे में भी हम एक बार देख लेते हैं। यहां से टाई, लेंस, मैथ्यू केली एंड वहीं पे जैसन। एक्सपेक्टेड है कि चार आपको एक बार मैथ्यू केली को हटा देना यार, क्योंकि इनकी और काट लेता है ये टर्नर।
ठीक है, एक दो तीन, बारह ओवर तो आपको ये तीन प्लेयर देंगे, Morris, Tye and Jason Behrendorff. बाकी के आठ ओवर जो है ना, इसमें एस्टन अगर, ये मैथ्यू केली और एस्टन टर्नर, ये तीन प्लेयर है जो कि बचे हुए आठ ओवर करेंगे, जिसमें एक्सपेक्टेड है कि चार चार ओवर ये दोनों करने चाहिए अगर एस्टन टर्नर बॉलिंग पर नहीं आया तो। इस टीम की मैं बात करता हूँ यहाँ से चार चार ओवर्स की, तो वेस अगर के चार ओवर फिक्स है, थॉर्टन के चार ओवर फिक्स है और कॉनवे के भी चार ओवर फिक्स है, इसके भी फिक्स है। तो गाइस देखिए चार चार ओवर, मतलब इन चार के तो लगभग फिक्स मान के चलिए, Thornton, Conway, Wes and Cameron Boyce, ठीक है। अब बाकी के जो चार ओवर बचे हुए हैं ना, इसमें एक तो आपका बेंजामिन मिनाटी है, एक आपका कॉलिन है एंड आपका मैथ्यू शॉर्ट है, जिसमें मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ दो ओवर मैथ्यू से और ये एक ओवर या फिर दो ओवर कॉलिन दी ग्रैंडहोम से, क्योंकि अगर ये मिनाटी खेलेगा तो फिर कॉलिन नहीं करेगा। मतलब सिंपल है कि मिनाटी या कॉलिन में से कोई एक करेगा, शॉर्ट का तो लगभग फिक्स है, दो ओवर तो आएंगे आएंगे। उसके बाद हम बात करते हैं पिच के बारे में कि यहाँ पे क्या होगा और मतलब क्या क्या परफॉर्मेंस यहाँ पे आया है। तो टोटल सत्तावन मैचेस खेले गए, बैटिंग फर्स्ट ने अट्ठाईस मैच जीते, बैटिंग सेकंड यानी कि बॉलिंग फर्स्ट ने तीस मैच जीते हैं, दो मैच एक्स्ट्रा जीती हुई है बॉलिंग फर्स्ट। और यही एक रीज़न, मतलब हालांकि ये नहीं है कि दो दो मैच के बेस पे मैंने नहीं बताया कि टॉस जीतने वाली बॉलिंग करेगी, बल्कि ये है कि रिसेंट के मैक्सिमम मैचेस यहाँ पे चेजिंग टीम जीती है, तो यही रीज़न था, ठीक है। तो एक्सपेक्टेड है जो बॉलिंग करेगी वो विन करनी चाहिए। उसके बाद स्कोरिंग पैटर्न की बात आती है तो एक्सपेक्टेड है कि यार जहां तक मेरा आइडिया है ना, क्योंकि दोनों टीमों में अच्छे क्वालिटी प्लेयर अवेलेबल है, स्ट्राइकर्स के पास भी लगभग छः नंबर तक बैटिंग है और इवन स्कॉचर्स के पास भी छः नंबर तक बैटिंग है। तो एक्सपेक्टेड यही है कि आपको वन सेवन वन सिक्सटी से लेकर वन सेवेंटी या वन एट्टी इतना स्कोर दिखना चाहिए। दोनों टीमें अच्छी खासी टीम है, ठीक है। ये स्कोरिंग पैटर्न था। यहाँ हम देखते हैं रिसेंट के जो यहाँ पे मैचेस हुए उनके बारे में। ये मैच हुआ था, ठीक है, इसमें टोटल सत्रह विकेट गए, पेसर्स को चौदह विकेट मिले, स्पिनर को तीन। तो आप देख सकते हो पेसर्स कितने इंपॉर्टेंट होते हैं। यहाँ हम बात करते हैं दस विकेट गए, पेसर्स को चार, स्पिनर को छः, ठीक है। यहाँ हम बात करते हैं मतलब इस मैच के बारे में, तो पेसर्स को चार, स्पिनर को तीन। और यहाँ हम बात करते हैं पेसर स्पिनर में, पेसर्स को आठ और स्पिनर को दो। तो पेसर्स यहाँ पे इंपॉर्टेंट होते ही जो ऑलरेडी मैं आपको बोल चुका हूँ। यहाँ हम बात करते हैं प्लेयर स्टेट्स की और रिसेंट फॉर्म की और वेन्यू की, कि कौन सा प्लेयर अच्छी फॉर्म में है, कौन सा प्लेयर वेन्यू पे अच्छा है, कौन सा प्लेयर टी, सेकंड टीम के अगेंस्ट अच्छा है। तो पहले हम स्कॉचर्स की बात कर लेते हैं। तो गाइस देखिए, स्टीफन स्कंजाई का पहला मैच होगा ये इस वेन्यू पे भी और इस टीम के खिलाफ भी। बाकी रिसेंट फॉर्म की बात आती है, काफ़ी अच्छी फॉर्म में है ये।
इनके साथ ओपन करेंगे कैमरॉन बेनक्रॉफ्ट। बेनक्रॉफ्ट रिच मतलब वर्सेस रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा है और वेन्यू पे रिकॉर्ड नॉर्मल सा है, ठीक है। आफ्टर दैट आएंगे आरोन हार्डी। हार्डी का रिकॉर्ड वेन्यू पे भी अच्छा है और यहाँ पे आपकी जो सेकंड टीम है उनके अगेंस्ट भी, ठीक है। और रिसेंट फॉर्म तो इनकी आउटस्टैंडिंग है, ये तीन इनिंग तो बहुत ही तगड़ी, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं सेकंड जो इनका विकेट कीपर होगा जोश इंग्लिस, इसकी फॉर्म बहुत ही तगड़ी है, इवन इसकी फॉर्म हार्डी से भी तगड़ी है अगर आपने ध्यान दिया हो तो। विकेट नहीं फेंकता है भाई ये, मतलब लास्ट सीजन्स में पता है क्या होता था, कुछ प्लेयर्स थे जो विकेट फेंक देते थे, जैसे क्रिस लिन है, ये क्या नाम है आपका, इंग्लिश है, काफ़ी प्लेयर्स थे जो विकेट फेंक देते थे, लेकिन अब विकेट ही नहीं फेंकते हैं। हेल्स को देख लो, हेल्स भी विकेट नहीं फेंकता है, तो ये विकेट फेंकने का नाम ही नहीं लेता यार इंग्लिश। बहुत अच्छी फॉर्म में भी है और बहुत अच्छी बैटिंग भी कर रहा है ये। एस्टन टर्नर की बात आती है, वेन्यू पे सिर्फ एक मैच अच्छा है जिसमें अट्ठाईस रन का स्कोर है, और बाकी अगर आप देखोगे इस मैच में भी आ, मतलब वर्सेस भी एक ही मैच अच्छा है एंड रिसेंट फॉर्म बहुत ही गंदी है। अब फॉर्म करेगी भी क्या, इनकी बैटिंग नहीं आ पाती है, जब आती है तो ये परफॉर्मेंस भी दिखाता है। उसके बाद हॉब्सन है, वेन्यू पे कोई अच्छा रिकॉर्ड है नहीं और बैटिंग भी डाउन करेगा और हमें लेना भी नहीं है। उसके बाद आएंगे आपके एस्टन अगर। एस्टन अगर की बात आती है तो वेन्यू पे तीन विकेट है तीन मैच में, वर्सेस की बात आती है वर्सेस सिर्फ तीन विकेट है चार मैच में, ठीक है। लास्ट के पांच मैच में ले लो, दो दो तीन चार, मतलब चार विकेट है लास्ट के पांच मैच में एस्टन अगर के। बाकी स्पिनर्स को इतनी अच्छी हेल्प तो मिलती है नहीं, लेकिन ये क्वालिटी स्पिनर है, देन आप आपकी टीम में इंक्लूड कर सकते हो, और स्पेशली मिनी जेल जो खेलते हैं वो तो। एंड्रयू टाई की बात आती है, सीधा वीसी का ऑप्शन है, क्या बात करेंगे हम इनकी। लेंस मॉरिस की बात आती है इस टीम के खिलाफ और इस वेन्यू पे कुछ भी रिकॉर्ड नहीं है इनका, मतलब कुछ भी का मतलब क्या है, ये दो मैच खेले थे और दोनों में विकेट लेस है। और मैं आपको एक चीज़ और बताऊं, लोग लाएंगे लेंस मॉरिस को और IKM फैमिली लाएगी ट्राविस हेड को, देखते हैं कौन जीतेगा। उसके बाद आएंगे मैथ्यू केली, डेथ में आएंगे इसलिए इंपॉर्टेंट है और ये वैसे भी विकेट टेकर है। जैसन बैरनड्रॉप भी विकेट टेकर है, इनको भी हम लेंगे। बेंच की बात आती है, बेंच में जो प्लेयर्स हैं ये तो खेलेगा नहीं, पायने खेल सकता है, पायने का भी रिसेंट फॉर्म अच्छा है और बाकी वेन्यू पे और टीम के अगेंस्ट कोई इनका रिकॉर्ड है नहीं। सेकंड टीम की बात करता हूँ तो देखिए ट्राविस हेड की बात आती है, काफ़ी अच्छा है, लास्ट के पांच मैच में अच्छा रिकॉर्ड है, एक मैच खराब है। वर्सेस बात आती है, वर्सेस भी अच्छा रिकॉर्ड, मतलब यार देखो पता नहीं चलेगा नहीं, ये तो मैं नहीं कह सकता हूँ, लेकिन इनका हर जगह नाम अच्छा है, मतलब बहुत अच्छा रिकॉर्ड वेन्यू पे, बहुत अच्छा रिकॉर्ड अगेंस्ट, देखते हैं क्योंकि यहाँ पे प्रेडिक्शन करना फ्लॉप हो जाता है ना जब प्लेयर फॉर्म में ना हो। अब प्लेयर ही फॉर्म में ना हो तो अब मैं बोल दूँ यार, जैसे लास्ट टाइम ले लो कि विराट कोहली जब फॉर्म में नहीं थे, सौ मारेगा यार आज तो, सौ मारेगा यार आज तो, अरे आज तो मारेगा ही, लेकिन वो नहीं मारे क्योंकि वो फॉर्म में नहीं है। अब मुझे पता है कि वो प्लेयर अच्छा है, तो वैसे ये प्लेयर बहुत अच्छा है, कभी भी जब खेलेगा ना तो कहीं का नहीं छोड़ेगा ओपोनेंट को, अगर आपके पास है और ये चल गया तो। बट वही बात है, ओपोनेंट को चाहिए फॉर्म, वो उनका फायदा उठाते हैं। लेट्स सी होता क्या है। मैथ्यू शॉर्ट की बात आती है, कैप्टन मटेरियल प्लेयर है और बात ज़्यादा करने की जरूरत है नहीं।
एलेक्स केरी की बात आती है, एलेक्स केरी वर्सेस रिकॉर्ड बहुत ही टॉप लेवल का है। वेन्यू पे रिकॉर्ड आती है, वेन्यू पे भी रिकॉर्ड काफी अच्छा है। लास्ट के छह मैच में चार मैच में अच्छी खासी इनिंग है, इवन एक में सेंचुरी भी और बाकी के दो में फ्लॉप भी है, ये भी चीज ध्यान देना। तो एडम की बात आती है, एडम का वेन्यू पे रिकॉर्ड अच्छा है और इनके अगेंस्ट अट्ठारह रन है केवल एक मैच में। उसके बाद आती है Colin de Grandhomme. Colin de Grandhomme क्योंकि देखिए अब आपको पता है ना, अगर टीम में कम बॉलर खेलेंगे तब तो ये इंपॉर्टेंट होगा, और ज़्यादा खेलेंगे तो फिर इनको बॉलिंग नहीं मिलती है। और बैटिंग ये आते छठे नंबर पे, ये पाँच छठे पे मान लो, क्योंकि एडम होस इनसे ऊपर आता है। अब ट्राविस हेड तो वैसे भी अपन करेगा ना, तो ये छठे पे बैटिंग कर रहे हैं। और क्योंकि फिर स्कॉचर्स की तो यार जो मेन ताकत है वो बॉलिंग है, तो मुझे नहीं लगता उतने इंपॉर्टेंट होने चाहिए, क्योंकि देखिए एक तो बैटिंग का मतलब काफ़ी डाउन, बॉलिंग ये मोस्टली करेगा नहीं। हाँ अगर करेगा मैं जरूर बता दूंगा कि कितने बॉलर खेल रहे हैं, है ना। और लाइक जो सेकंड टीम है स्कॉचर्स की, उनकी बॉलिंग अच्छी है, तो ज़्यादा स्कोर मुझे लगता नहीं कि बना भी पाएंगे। और वैसे भी फिर अगर हम इनको नहीं ले रहे हैं तो यार हमारे पास भी तो कोई प्लेयर होगा ना, तो ऐसे थोड़ी कि बस हमने नहीं लिया और सब लेके आ गए। उसके बाद थॉमस के लिए कोई मतलब नहीं इनको खेलने का भी। बेंजामिन मिनाटी है, मिनाटी के वर्सेस रिकॉर्ड में तीन विकेट है लास्ट के तीन मैच में, और वेन्यू पे दो विकेट है, ठीक है। उसके बाद बात आती है आपके कैमरॉन बॉयस की। कैमरॉन बॉयस का इस वेन्यू पे चार आ, मतलब पांच मैच में चार विकेट और वर्सेस पांच मैच में दो विकेट। तो वैसे भी मैं इसको लेता नहीं, और अगर आप ले रहे थे तो इनका रिकॉर्ड वेन्यू पे भी देख सकते हो और इनका रिकॉर्ड अगेंस्ट भी देख सकते हो। वेस अगर की बात आती है, विकेट टेकर बॉलर है, वर्सेस एक मैच हटा दो ये वाला, सब मैच में विकेट है, सब मैच में विकेट है बंदे के। और ये अगर टीम बॉलिंग की ना भाई मजा आ जाएगा। कौन सी स्ट्राइकर्स की टीम, बहुत मजा आ जाएगा अगर स्ट्राइकर्स ने पहले बॉलिंग की तो। हैरी कॉनवे, अच्छा मैं एक चीज बता दूं आपको, इस मैच के अंदर आप लोगों को अगर इन्वेस्टमेंट करना है तो तब करना जब स्ट्राइकर्स पहले बॉलिंग कर रही है। क्यों करना है? क्योंकि रीजन आगे बताऊंगा, टीम बता, बस ये समझ लेना कि स्कॉचर्स की टीम का बैटिंग आना और आप लोगों का इन्वेस्टमेंट बढ़ाना, स्कॉचर्स का बॉलिंग आना, आपका इन्वेस्टमेंट नहीं करना, क्योंकि और भी मैच उसमें कर लेंगे। तो ये चीज़ आप ध्यान रख के चलना। उसके बाद थॉर्टन है, थॉर्टन भी एक अच्छा खासा परफॉर्मेंस है, वेन्यू पे एक भी मैच ऐसा नहीं है जिसमें ये विकेट लेस हो। और उनके इनके अगेंस्ट भी, मतलब जो स्कॉचर्स की टीम है ना, इनके अगेंस्ट भी दो मैच खेला और चार चार विकेट है दो मैच में। यहाँ हम बेंच की बात करते हैं तो बेंच में देख सकते हो पीटर सिडल है और हेनरी हंट है। वेन्यू पे रिकॉर्ड इनका भी अच्छा है और इनका भी अच्छा है। सिडल को तो वो देखिए वही चीज़ है कि देखते हैं कितना मतलब टीम बॉलिंग कर रही है, बैटिंग, और कितने बॉलर खेले उस बेस पे हम लेंगे। उसके बाद अगर मैं बात करता हूँ आपके आ, मतलब हेड टू हेड रिकॉर्ड वगैरह के बारे में, तो देखिए स्कॉचर्स की टीम एक मैच ज़्यादा जीती है स्ट्राइकर्स की टीम से। टोटल 21 मैच हुए हैं, 10 स्ट्राइकर्स ने और 11 स्कॉचर्स ने। विनिंग रेशियो की मैं बात करता हूँ 55-45, इवन उल्टा भी हो सकता है स्ट्राइकर्स पहले बॉलिंग की तो। उसके अलावा रिसेंट फॉर्म की बात आती है, लास्ट के पांच में से तीन मैच में ये हारी है, और दो मैच में ये जीती है। यहाँ पे लास्ट के पांच मैच में से सिर्फ एक मैच में ये टीम हारी है और बाकी चार जीती है। नाउ गाइस अब बात कर लेते हैं गिव अवे के बारे में, जो मैंने आपको बोला था कि यार इस वीडियो में आप लोगों के लिए दस हजार का फ्री गिव अवे। तो सबसे पहले क्या करोगे, चैनल को सब्सक्राइब जिन्होंने नहीं किया है, डिस्क्रिप्शन में भी, अरे यार मैं टेलीग्राम का थोड़ी बोल रहा हूँ, मैं बात कर रहा हूँ चैनल सब्सक्राइब का, तो सब्सक्राइब कर लो। मतलब क्या बोलूँगा यार, मतलब थोड़ा नीचे ही तो बटन होता है, तो सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि गिव अवे का प्राइज सिर्फ मिलेगा ही उन्हीं को जो चैनल के सब्सक्राइबर्स हैं। आप गिव अवे देखो कितना सिंपल से मैंने आपसे क्वेश्चंस पूछूंगा, ठीक है। तो हम आ जाते हैं प्लेइंग इलेवन में। सबसे पहले गिव अवे का पहला, मतलब दो क्वेश्चन यहाँ कंप्लीट हो जाएंगे। पहला क्वेश्चन तो ये कि जो ये आप लोग छह प्लेयर देख रहे हो, एक से लेके छह, इनमें सबसे ज्यादा गेंद कौन फेस करेगा? अजीब है ना, सबसे ज्यादा गेंद कौन फेस करेगा, मतलब कि लाइक, मतलब सबसे ज्यादा कौन खेलेगा। अरे यार ये चेंज करो, ये तो कुछ भी नहीं, आप तो सिंपल सा ले लो कि सबसे ज्यादा रन कौन बनाएगा स्टार्टिंग के छह में, ठीक है। इनका विकेट नहीं पूछूंगा क्योंकि ये टाई फिक्स होता है सबका, विकेट नहीं पूछूंगा। आप तो ये देख लो कि सबसे ज्यादा रन कौन बनाएगा स्टार्टिंग के छह में, और सबसे ज्यादा ड्रीम पॉइंट किसके होंगे इस टीम से, सबसे ज्यादा ड्रीम पॉइंट किस प्लेयर के होंगे इस टीम में से, सबसे ज्यादा रन, सबसे ज्यादा ड्रीम पॉइंट, इसमें बॉलर भी इंक्लूडेड है, ठीक है। यहां हम बात करते हैं इस टीम की, सबसे ज्यादा विकेट स्टार्टिंग, ये देखो एक दो तीन चार और पांच, मैथ्यू शॉर्ट, मतलब सिडल भी खेल सकता है, ध्यान रखना। आप तो ये देख लो सबसे ज्यादा विकेट इस टीम से और सबसे ज्यादा ड्रीम पॉइंट इस टीम से। ये गिव अवे के चार क्वेश्चंस हो गए, ठीक है। और गिव अवे का आंसर है ना, आप ये मत लिखा करो कि यार सबसे ज्यादा, अ, मतलब रन बराबर, ये मत लिखा करो, आप जस्ट नाम बता दो प्लेयर का। अगर आप विनर भी रहते हो ना, आपने लिख दिया कि सबसे ज्यादा रन ये प्लेयर ये, तो फिर आपको प्राइज नहीं मिलेगा। आपसे मैं जस्ट नाम पूछ रहा हूँ। सबसे ज्यादा रन आपको लगता हो कि यार बैनक्रॉफ्ट बनाएगा, बैनक्रॉफ्ट का नाम लिख दिया सीधा। आपको लगता हो कि उस, अ, इस टीम से सबसे ज्यादा ड्रीम पॉइंट भी उसी के होंगे, तो उसी का नाम लिख दिया। आपको लगता हो कि भाई इस टीम से सबसे ज्यादा रन बनाएगा मैथ्यू शॉर्ट और सबसे ज्यादा ड्रीम पॉइंट भी इसके होंगे, तो इसका नाम। तो सिंपल सा तो होता है, ये मत लिखा करो। मैं, मैंने देखा है और मैं ये इसलिए बता रहा हूँ ताकि अगर कोई विनर आ जाए और फिर वो उसको पछतावा हो कि यार मैंने ये क्या कर दिया, तो ये चीज़ आप ध्यान रखना। अब बात कर लेते हैं हम डेमो टीम की, जो मेरी, अ, डेमो है फाइनल तो आपको टेलीग्राम पे मिल ही जाएगी, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है, ये ज्वाइन कर लेना। तो देखिए मेरी डेमो टीम में विकेट कीपर में इंग्लिश एंड कैरी को मैंने पिक किया है, Adam Bancroft, Stephen Skinsky, Travis Head, Matthew Short, Aaron Hardie, Andrew Tye, Jason Behrendorff and Matthew Kelly. अब पता है क्या सीन है, यहाँ पे मैं अपनी टीम में एक चेंज कर दूंगा अकॉर्डिंग टू टॉस। जैसे लाइक मान के चलिए कि ये टीम पहले बॉलिंग कर रही है, कौन सी, स्कॉचर्स की टीम। देन उस केस में मैं अपनी टीम के अंदर जैसे लाइक या तो मैं कैरी को ड्रॉप करूंगा, किसी एक को तो मुझे ड्रॉप करना ही होगा, और उस केस में मैं पिक कर लूंगा आपका आर, ये जो इनका बॉलर है ना लेंस मॉरिस वो। लेकिन मुझे चाहिए भाई स्ट्राइकर्स की टीम पहले बॉलिंग करे, मजा आ जाएगा बहुत ज्यादा। बाकी जो चेंजेस होंगे टीम में वो मैं आपको टेलीग्राम पे इन्फॉर्म कर दूंगा, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में लिंक ज्वाइन कर लेना ये डेमो टीम में। थैंक यू दोस्तों इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।